नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with abhi में। JSSC cgl Jharkhand के जितने भी स्टूडेंट हैं जो हमारे टेस्ट सीरीज को परचेस नहीं कर पाए हैं फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं होने के कारण, तो मैं आप लोगों को पहले ही प्रॉमिस किया था कि चीज़ें आपको यूट्यूब पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाएगी। तो टेस्ट नंबर हमारा थ्री है। मेरा मिशन जो है एटलीस्ट मैं फिफ्टीन जो मैंने पेड किया है उसके साथ साथ मैं फिफ्टीन टेस्ट सीरीज और चलाऊं, क्योंकि जो स्टूडेंट ने परचेस कर रखे हैं तो भाई आपके लिए जो है जून से मैं आपका टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर दूंगा। साथ के साथ आपका ये पंद्रह का पंद्रह जो फ्री ऑफ कॉस्ट भी आपको यहाँ पे ये इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा वहाँ पे, ठीक है। और जो लोग नहीं खरीद पाए हैं तो आपसे तो मैं बस इतना ही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको जैसे पता है हमारे कंटेंट को लेकर के क्या चीज़ें मिलती है तो ट्रस्ट कीजिए आप हमारी बातों को। जो अभी आपका ऑफर कल तक बस बचा है वन ट्वेंटी नाइन और उसके बाद जो है आपका प्राइस हाइक हो जाएगा। हालांकि वन नाइन्टी नाइन नहीं किया जाएगा, वन फोर्टी नाइन में इसका प्राइस कर दूंगा। तो आप में से जितने स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, ऑलमोस्ट जितने सीरियस स्टूडेंट है टू हंड्रेड के आसपास हमारे पास आ चुके हैं स्टूडेंट। तो अब आपको अगर ज्वाइन करना है, अगर इतने कम फी में केवल आपको टेस्ट सीरीज यहाँ नहीं मिल रहा, फिफ्टीन के फिफ्टीन टेस्ट सीरीज के साथ साथ आपको कंप्लीट झारखंड की हिस्ट्री, जो हिस्ट्री मैंने पढ़ाई है, मलाई है भैया, वो जेपीएससी लेवल तक की चीज़ है, jssc cgl तो कुछ भी नहीं है, वो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। साथ के साथ झारखंड के करंट अफेयर पूरा दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार अठारह तक की करंट अफेयर वहाँ मैं कराऊंगा। और आज तक जो है मैं फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पे करा रहा था, अब जो है कल से वो केवल पेड ग्रुप में वो टेलीग्राम व्हाट्सअप ग्रुप जो जिन्होंने पेमेंट किया केवल उनको वहाँ पे मिलेगा, ठीक है। ये झारखंड की करंट अफेयर, तो ये चीज़ें क्लियर हो गई पहली चीज़। तो अब जो है आप में से कोई इंटरेस्टेड है, कंटेंट बहुत ही अच्छा है, एकदम up to the examination pattern पे होगा जो जेएसएससी का पैटर्न है। तो जितने स्टूडेंट इंटरेस्टेड है आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कीजिए seven eight seven zero one two one three two one पे, और आपको जो है वहाँ पे प्रोसेस बता दिया जाएगा पेमेंट जो करना है। और कल तक बस ये ऑफर है, मैं बार बार कर दे रहा हूँ, उसके बाद आपका प्राइस हाइक हो जाएगा, तो उसके बाद आप हमें मत कहिएगा प्राइस को कम करने के लिए, ठीक है। तो अब हम लोग जो है स्टार्ट करते हैं आज तीसरे नंबर के टेस्ट सीरीज पे, और आप इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। और पहले मैं ये बता देता हूँ, टेस्ट वन और टेस्ट टू जो मैंने लेवल रखा था वो आपका मॉडरेट लेवल का था पेपर, ठीक है। बहुत ईजी भी नहीं था, बहुत हार्ड भी नहीं था और मॉडरेट पे रखा था। लेकिन आज का जो मैंने टेस्ट रखा है वो अभी मैं पहले ही कह देता हूँ एकदम ईजी पेपर सेट किया हूँ, क्योंकि मैंने दो टेस्ट में देखा कि आपके स्कोर नहीं आ पा रहे थे, आउट ऑफ एट्टी केवल फोर्टी, किन्हीं का forty six, fifty, fifty cross ही नहीं कर पा रहे। तो इसलिए मैंने आज का पेपर थोड़ा ईजी बनाया है ताकि आप थोड़ा सा मोटिवेट हो सके चीज़ों को और पढ़ सके। और हर एक कंटेंट को मैंने रखा है, जैसे कि मैंने कहा दिया था हिस्ट्री के हर सेक्शन को लिया, स्टैटिक हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, जीके वाले सेक्शन में इकोनॉमिक्स हो, चाहे खेल खिलाड़ी हो, पर्सनैलिटी प्रमुख व्यक्ति है, कोई आर्ट एंड कल्चर की क्वेश्चन, हर सेक्शन को मैंने इंक्लूड किया है। उसी प्रकार झारखंड में भी किया और उस साइंस में भी किया। साइंस में आज जो है मैंने न्यूमेरिकल्स नहीं लिए हैं, और बेसिक बेसिक क्वेश्चन बिल्कुल लिए हैं जो आपके जेएसएससी भी इसी प्रकार के क्वेश्चन भी पूछती है। तो और सबसे खासियत यह है कि मैथ्स और रीजनिंग की आपकी वहाँ पे क्वेश्चन अच्छी चीज़ें आपको वहाँ पे मिलेगी, जिन्होंने पेड ज्वाइन कर रखा है, आप बिल्कुल बिंदास रहिए, आपको तो भाई बहुत अच्छा कंटेंट वहाँ मिलने वाला। तो आप में से जितने स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, और एक चीज़ मैं ये बता दूँगा कि बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है कि वहाँ पर जो पीडीएफ आपको जो मिलेगा टेस्ट का, वहाँ पे सुबह में मॉर्निंग मिलेगा, और वो जो पीडीएफ में सारे क्वेश्चन जो होंगे वो टाइप किए हुए रहेंगे, कोई हैंड रिटन नोट्स नहीं होंगे। पहली बात तो वहाँ बता दे रहे हैं, हैंड रिटन इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। पीडीएफ फॉर्म में आप उसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो, शाम में आपको सॉल्यूशन भी दे दिया जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग जो स्टार्ट करते हैं पहला सेक्शन सामान्य अध्ययन से, <clears throat> यानी जीके के सेक्शन से थर्टी प्रश्न हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उसके बाद jharkhand GK हम लोग थर्टी प्रश्न डिस्कस करेंगे, और उसके बाद हमारा साइंस वाला सेक्शन में हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चन जो जेएसएससी का पैटर्न है एकदम पैटर्न वाइज। और पेपर आज का ईजी है, मैं पहले कर दे रहा हूँ, तो आज आपके स्कोर अच्छे आने चाहिए, कम से कम एट्टी में आउट ऑफ एट्टी आपके कम से कम सिक्सटी तो सही होने ही चाहिए। देखिए सिक्सटी अगर नहीं हो रहे तो फिर थोड़ा सा तो दिक्कत है, आपको मेहनत करना पड़ेगा। और जो चीज़ें मेहनत कैसे करनी मैं आपको बताऊँगा उस ग्रुप में ही, ठीक है। तो पहला सवाल जो है, कौन सा देश विश्व का, कौन सा देश विश्व का शक्कर का कटोरा कहलाता है, ठीक है। तो विश्व भूगोल से आपका ये प्रश्न है, भारत है, क्यूबा है, अर्जेंटीना है, यूएसए। तो बहुत लोग कहेंगे कि विश्व भूगोल सर मेंशन नहीं, याद रखिए इस तरह के प्रश्न ही आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और जेएसएससी के आप पेपर एक बार देख लीजिए प्रीवियस ईयर के सचिवालय के, तो आप देखिएगा आपको यहाँ से क्वेश्चन मिले हैं। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं, कोलिमा ज्वालामुखी ज्वालामुखी स्थित है, ठीक है। ये जो ज्वालामुखी आपसे पूछा गया कहाँ पे स्थित है, option A Argentina, option B Mexico, option C Peru में या फिर चिली में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी मैक्सिको में। क्वेश्चन नंबर थ्री की अगर हम लोग बात कर ले, भारत का कौन सा राज्य चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो आपका पूछा गया भारत में कौन सा राज्य जो है चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, केरल और असम। बहुत ही ईजी सवाल आपसे ये पूछा गया है और ऑप्शन नंबर डी जो होगा इसका सही आंसर होगा। हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है? और एक चीज़ ये है कि झारखंड की जो मैं वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ, तो अब थोड़ा सा बोरिंग मैं भी फील कर रहा हूँ हिस्ट्री पढ़ाते, लेकिन सविनय अवज्ञा आंदोलन आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऐसे बात कर ली इंडियन हिस्ट्री को लेकर के भी और आपका झारखंड के भी संदर्भ में भी, और उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन, उसके बाद आपका हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा। तो सोच रहा हूँ मैं साथ के साथ भूगोल के भी कुछ टॉपिक ले लूँ तो थोड़ा सा इंटरेस्ट भी बना रहेगा पढ़ने का, ठीक है। तो कोई नहीं, मैं कल तक आपका वीडियो अपलोड करूँगा झारखंड का भी। तो हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है, चौथा सवाल आपसे पूछा गया है। ए है आपका महानदी, ऑप्शन बी है कृष्णा और ऑप्शन सी है नर्मदा और ऑप्शन डी है गोदावरी। तो इसका सही आंसर क्या होगा, महानदी। और कई लोग जैसे बोल रहे थे कि ये थोड़ा सा स्लो कराने, तो भाई मैं ऑप्शन पढ़ रहा हूँ इतनी देर में तो आपको आंसर देना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत अगर मैं स्लो चलूँगा तो वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन के अध्यक्ष गांधी जी थे? बहुत ही अच्छा सवाल और पेट क्वेश्चन है और हंड्रेड टेन परसेंट मैं लिख दे रहा हूँ, ये आपके पेपर में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, किसी भी सेट में किसी भी शिफ्ट में। ये आपका एनटीपीसी का पेपर देने जा रहे हो, चाहे आपका सीजीएल का पेपर देने जा रहे हो या फिर JSSC cgl का पेपर देना चाहिए। ये ऐसा सवाल है ना, ये ऐसा सवाल ही कि आपके एग्जामिनेशन बनेगा। उसके बाद ये जो आपका सवाल है, ये जो मैंने जो चारों ऑप्शन जो रखा ना मैंने सवाल, ये सब पेड क्वेश्चन के आपके एग्जामिनेशन फंसेंगे फंसेंगे किसी न किसी शिफ्ट में। तो उसी प्रकार मैंने टेस्ट सीरीज को भी लॉन्च किया, कोई भी उल बुलांग करके मैंने क्वेश्चन सेट नहीं कर दिया है कि आप बस बनाते चलो, क्वेश्चन आपका नहीं बनना चाहिए और आपको लगे कि हाँ कठिन सवाल यहाँ सेट किया जा रहा तो मैं इसका टेस्ट सीरीज दूंगा, नहीं, जो जेएसएससी का पैटर्न है उसको मैंने फॉलो किया, ठीक। और बिल्कुल वही पेपर आपका एग्जामिनेशन में ए टू जेड। अब देखिए क्वेश्चन नहीं मिलेंगे लेकिन आपको टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा टेस्ट देते देते, और मैं चीज़ों को आपको बताते भी रहूँगा। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में अध्यक्ष गांधी जी थे? सूरत, बम्बई, नागपुर या बेलगाम। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। छठा सवाल आपसे पूछा गया है, निम्न में से कितने भारत पर, निम्न में से किसने भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया था? बहुत अच्छा सवाल, मेडिवल इंडिया से आपका पूछा गया है, ऑलरेडी मैंने बता रखा है, अफगानों ने, अरबों ने, मंगोलों ने या फिर तुर्कों ने। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, अरबों ने किया था, ठीक है। ये तो बहुत ही ईजी सवाल है, अगर आपने पढ़ा होगा तो, या फिर मेरे लेक्चर देखे होंगे तो, झारखंड की हिस्ट्री के भी देखे होंगे तो आप वहाँ से बना लोगे। इसलिए मैंने झारखंड की हिस्ट्री को इंडियन हिस्ट्री से जोड़ा, देखिए अभी कितना फ़ायदा आपको मिल रहा होगा। नेक्स्ट सवाल सातवां जो है, एक विशाल सार्वजनिक सार्वजनिक स्नानगर स्नानागार ग्रेट बाथ जो है सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से स्थल से मिला है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number A Harappa, option B Kalibangan, Chanhudaro या फिर मोहनजोदड़ो। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, मोहनजोदड़ो से। अकबर के शासन में राजा टोडरमल कौन थे, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपसे पूछा गया प्रधान सेनापति, वित्तीय सलाहकार थे या फिर धार्मिक सलाहकार थे या फिर दीवानी मामलों के न्यायिक अधिकारी थे। तो इसका सही आंसर क्या होगा? वित्तीय सलाहकार थे, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन, सम्राट अशोक के पिता का नाम आपसे पूछा गया है, बिंबिसार, बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, विदर्थ, ठीक है। तो बहुत ईजी सवाल है, जिन्होंने लेक्चर अटेंड किया उनके लिए तो काफ़ी ईजी होगा। अब ये सब देखिए सारा कुछ मैंने करा रखा है, ये सब सारे क्वेश्चन मैंने करा रखे हैं, आपके वीडियो से ही सारे क्वेश्चन है। तो जिसने इंटरेस्टेड ले करके थोड़ा सा भी पढ़ा होंगे ये सारे क्वेश्चन जो है, तो ये भी देखिए, ये भी आपके क्वेश्चन मेरे ही वीडियो से कराए हुए हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आप बिल्कुल आंख बंद करके फॉलो कीजिए, बहुत ही फ़ायदा होगा। नेक्स्ट स्टैटिक से मैंने लिया आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन, मोहिनी अट्टम किस राज्य का नृत्य है? तमिलनाडु का है, आंध्र प्रदेश का है, उड़ीसा का है या फिर केरल का? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option D Kerala. Israel की संसद किस नाम से प्रसिद्ध है? डाइट से है, निसेट से है, मजलिस से है या फिर नेशनल पंचायत से है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी निसेट से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, भारत में प्रथम अंग्रेजी समाचार पत्र प्रारंभ जो किया गया था किन के द्वारा? दादा भाई नौरोजी के द्वारा, ऑप्शन बी जे हिक्की ने किया था, option C J Lord William Bentinck ने या फिर रविन्द्रनाथ टैगोर ने। तो इसका ऑप्शन सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी जे हिक्की ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखी है, ठीक है, पूछा गया है ये आपका एक बुक्स एंड ऑथर की अगर हम लोग बात कर लीजिए, जो सेक्शन से आपके एक क्वेश्चन बनेंगे। दयानंद सरस्वती के द्वारा, राजा राम मोहन राय के द्वारा, स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस के द्वारा, तो दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया है ये आपका सत्यार्थ प्रकाश। अच्छा, एक चीज़ मैं बता दूं, करंट अफेयर मैंने यहाँ पे नहीं लिया। देखिए, नहीं लेने का कारण ये है कि आपका पेपर कब होगा अभी तो फिक्स नहीं है, तीन चार महीने, तो करंट अफेयर अपडेट होने वाली चीज़ है, इसलिए मैं उसको ना लेकर के मैंने सोचा कि जीके का सेक्शन ही कवर कर दूं, जिससे आपका क्वेश्चन नंबर, जो नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे वो आपको अधिक मिल जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। और आज मैंने कंप्यूटर के क्वेश्चन नहीं डाल पाया, तो ठीक है, शायद आपको मिल जाए एक दो क्वेश्चन, बट मैंने नहीं डाला है। तो एक चीज़ ये बता दूं कि कंप्यूटर के भी क्वेश्चन आपके कम से कम दो और मिनिमम मिनिमम मैंने बताया, और मैक्सिमम कम से कम तीन क्वेश्चन आपको फ्री में मिलेंगे देखने को, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, कंप्यूटर का सेक्शन भी अच्छे से कंप्लीट करना है आपको। पंचवर्षीय योजना से आपके एक सवाल रहेंगे। पंचवर्षीय योजना को स्वीकृति देने वाला सर्वोच्च निकाय है वो कौन है? वित्त मंत्रालय, लोकसभा, राष्ट्रीय विकास परिषद और राज्यसभा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number C. फ्री की जो लिंक दी गई है टेलीग्राम वाला, उसको ज्वाइन जरूर कीजिए। जो क्यूज़ किया जा रहा है बहुत ही एकदम up up to the examination का जो लेवल होता है उस लेवल पे क्यूज़ कराया जा रहा है, क्वेश्चन रखा जा रहा है। और दूसरी चीज़ जो वो करंट अफेयर मैंने कराया, बहुत सारे लोगों ने नोट डाउन भी कर रखा है कॉपी में, तो बहुत अच्छी चीज़ मुझे ये लगी है। तो ये चीज़ है फ्री की चीज़ है, एटलीस्ट वहाँ पे तो कम से कम आप जुड़ जाइए टेलीग्राम से, जो टेलीग्राम का लिंक आपको दिया हुआ है। और टेस्ट सीरीज के लिए आप उस नंबर पर व्हाट्सअप कीजिए और हमारे साथ जल, जल्दी से जुड़ जाइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपका दिया गया है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? बहुत ही अच्छा सवाल, पेड क्वेश्चन है ये सब, मतलब कि हंड्रेड टेन परसेंट में फिक्स करके लिख दे रहा हूँ कि आपके एग्जामिनेशन में बनने वाले क्वेश्चन। सो चौदहवां नंबर का क्वेश्चन, ये सब मतलब क्वेश्चन आपके कोई रोकने ही वाले नहीं है कि आपके एग्जामिनेशन में ना बने। <clears throat> जवाहरलाल नेहरू, बी आर अंबेडकर, वल्लभ भाई पटेल, सरोजिनी नायडू। इसलिए ये भी मत सोचिएगा कि फ्री में करा रहा हूँ तो कोई भी क्वेश्चन कोई भी कंटेंट डाल रहा हूँ ना भैया, जो डाल रहा हूँ क्योंकि ये मेरे ये सारे पीडीएफ मैं उनको भी देने वाला हूँ जिनको जिन्होंने पेड लिया, तो ये उनको ये प्रश्न मतलब कि आपको मतलब एक तरह से देखिए कि तीस क्वेश्चन का सेट आपको मिल रहा है केवल वन ट्वेंटी नाइन में। कल तक है ये प्राइस, बस याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Vallabh Bhai Patel, option number C, fifteen का सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, योजना आयोग है एक, क्या है योजना आयोग? संवैधानिक निकाय, या फिर ऑप्शन बी है आपका स्वायत्त निकाय, या फिर है ऑप्शन नंबर सी कार्यकारिणी निकाय, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो ये आप सभी को पता है, बहुत ही ईजी सवाल है, ऑप्शन नंबर सी कार्यकारिणी निकाय होगा इसका आंसर, योजना आयोग। योजना आयोग के ऊपर क्वेश्चन आपका बहुत ही अच्छा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में पूछा गया आपसे कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए कौन सी योग्यता की आवश्यक यहाँ पे नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा पूछा गया आवश्यक नहीं है। तो पहला जो ऑप्शन दिया गया भारत का नागरिक होना, पैंतीस वर्ष से अधिक आयु, लोकसभा का सदस्य होना, या फिर कोई लाभकारी पद का अधिकारी ना हो। तो आप सभी को पता है कि भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष से अधिक आयु भी, और आपका पता है कि कोई भी लाभकारी मतलब कि कोई ऑफिस प्रॉफिट में नहीं होना चाहिए। तो आप सभी को पता है कि ऑप्शन नंबर सी जो होगा कोई यहाँ पे कंपलसरी नहीं है, तो सी आंसर सही हो जाएगा। ने, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा सवाल आपका सेवन सिस्टर से, जो सेवन स्टेट जो है आपका ईस्टर्न साइड में, सॉरी वे पश्चिम साइड में जो है आपका, जहाँ से आपके थोड़ा सा डाउट भी होते हैं और वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो आपका यहाँ से मैंने लिया भी है कि निम्न में से कौन सा भारत का संघीय क्षेत्र है। बहुत ही अच्छा सवाल, तो अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद option number B Mizoram, option C Meghalaya और ऑप्शन डी दादर दादरा नागर हवेली। ठीक है, तो आप सभी को पता होगा, अगर नहीं पता तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। थोड़ी सी चीज़ें मैं आपका हेल्प कर दूं, अगर वहाँ पे सेवन सिस्टर के बारे अगर आप थोड़ा सा भी डाउट है तो मैं आपका क्लियर कर दे रहा हूँ इस मैप में ही। ठीक है, तो इस सेक्शन को मैं बांट दे रहा हूँ, थोड़ा सा मैप खड़ा हो गया, खराब है। ये हो गया अरुणाचल प्रदेश, ये वाला सेक्शन आपका नागालैंड है, ये वाला आपका सेक्शन मणिपुर है, ये वाला आपका सेक्शन मिजोरम है। ठीक है, ये वाला सेक्शन आपका त्रिपुरा हो जाएगा, ये वाला पूरा मिलकर त्रिपुरा है, यहाँ पे आपका मेघालय हो गया और ये पूरा आपका असम है। ठीक है, तो ये सातों का सातों स्टेट याद रखना आपको। तो थोड़ी सी मैप आप क्लियर रखा करो करें, क्योंकि मैं jharkhand GK जब भूगोल पढ़ाऊंगा तो मैं पूरा इंडियन को लेकर के कंप्लीट कराऊंगा, तो आपको डोंट वरी, इतना टेंशन नहीं लेना। भारत में सबसे बड़ा वन्य जीव जो है अभ्यारण्य पूछा गया, भारत में सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है, तो आप सभी को पता है कि यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो दचीगम अभ्यारण्य, घना घना पक्षी अभ्यारण्य, बंदीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य या फिर पेरियार। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, बंदीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। इकोनॉमिक्स से अर्थव्यवस्था से सवाल पूछा गया, वह दर जिस पर बैंक भारतीय रिजर्व बैंक को ऋण देता है वो क्या कहलाती है? तो बैंक दर, रिवर्स रेपो दर, नगद आरक्षित अनुपात, वैधानिक तरलता अनुपात। तो आपको इसका टर्म्स क्लियर हो तो ज़्यादा अच्छा है। रिवर्स रेपो रेट जो है आपका इसका सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। हरिप्रसाद चौरसिया किसके लिए प्रसिद्ध वाद, मतलब जो किसके प्रसिद्ध वादक है पूछा गया। हरिप्रसाद चौरसिया फेमस पर्सनैलिटी, प्रमुख व्यक्ति से आपके क्वेश्चन, आप सिलेबस में साफ साफ मेंशन आप अगर आप देखोगे तो इसका जो ऑप्शन दिया गया तबला के, सरोद के, बांसुरी के या सहनाई के, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बांसुरी के। ठीक है, बांसुरी जो बजाते थे। निम्न में से कौन सा शहर यमुना नदी के किनारे स्थित नहीं? तो आप सभी को पता है कि रिवर जो नियर में जो सिचुएटेड स्टेट के बारे में आपसे पूछे जाते हैं, शहर के बारे में आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो हरिद्वार, दिल्ली, मथुरा और आगरा। तो बहुत ईजी सवाल है ये हरिद्वार के बारे में, इसका आंसर सही होगा हरिद्वार। संयुक्त राष्ट्र महासभा का कार्यालय है पूछा आपसे गया है, कोश ऑप्शन नंबर ए वियना में, पेरिस में, न्यूयॉर्क में या फिर ज्यूरिख में। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? देखिए एक तो आपका क्वेश्चन फिक्स है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से, ठीक है, तो न्यूयॉर्क इसका ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन सी। ध्यानचंद ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ठीक है, स्पोर्ट्स से आपका स्टैटिक्स है, हॉकी, फुटबॉल, बैडमिंटन, क्रिकेट। तो आप सभी को पता है ये जो ट्रॉफी किससे संबंध रखता है, तो हॉकी से रखता है। 25 आयात और निर्यात पर लगने वाला कर क्या कहलाता है? आयकर, व्यापार कर, सीमा शुल्क या उत्पाद शुल्क। तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। थोड़ा सा इजी रखा हूँ मैंने क्वेश्चन आपको, अभी थोड़ा सा मोटिवेशन आपका जो लेवल थोड़ा मोटिवेट आप भी कर सको, क्योंकि नंबर आपके कम आ रहे थे। भारत रत्न प्राप्त करने वाला प्रथम वैज्ञानिक कौन थे आपसे पूछा गया, तो एपीजे अब्दुल कलाम थे, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर थे, सीवी रमन या हरगोविंद खुराना। तो प्रथम वैज्ञानिक पूछा गया तो सीवी रमन है इसका सही आंसर। क्वेश्चन 27, भारत की स्वतंत्रता के लिए आजाद हिंद फौज की संकल्पना मूलतः किसने प्रस्तुत की थी? रास बिहारी बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने, महात्मा गांधी ने से या फिर अबुल कलाम आजाद ने? तो आप सभी को पता है ये जो थे आपके रास बिहारी बोस जी जो थे उनकी ही कल्पना की गई थी।
जापान की करेंसी, आपका कैपिटल करेंसी और मुद्रा से भी आपके क्वेश्चन पूछते हैं, येन, रूबल, युआन या फिर आ, क्या है, लीरा, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए होगा येन, जो 28 का आंसर जो होगा करेंसी का 28 का ए। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है 29, सूर्य के सबसे निकट का ग्रह आपसे पूछा गया, मंगल, पृथ्वी, बुध और शुक्र। तो बुध इसके सबसे निकट है, सूर्य के सबसे निकट अगर हम लोग बात कर ले तो। नेक्स्ट तीसवां और आखिरी सवाल जीके से, प्राचीन भारत का सुप्रसिद्ध व्यक्ति सुप्रसिद्ध व्यक्ति पाणिनि था, ठीक है, कौन था प्राचीन भारत का सुप्रसिद्ध व्यक्ति पाणिनि था, कौन था? वो एक खगोल शास्त्री थे, एक व्याकरण शास्त्री थे, एक गणितज्ञ थे या फिर एक दर्शन शास्त्री थे। तो आप सभी को पता है कि वो क्या थे, एक व्याकरण शास्त्री थे, ठीक है। अब हम आते हैं अपने सेक्शन jharkhand GK की ओर, जिसमें हम 30 सवाल और भी डिस्कशन यहाँ पे फिर से करेंगे, सेम एज it is जो आपका पैटर्न सिलेबस में दिया हुआ है jssc cgl के। तो जिसमें पहला सवाल बोला गया 1913 से 1914 के दौरान हुए ताना भगत आंदोलन का नेता कौन थे? महिपाल, जगत राणा, सुखदेव सिंह, जतरा भगत, जयपाल सिंह। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, जतरा भगत जो थे इनके आंदोलन के प्रमुख नेता थे। अब ये झारखंड के कुछ कुछ प्रश्न ऐसे विवादित है ना जो आपको किताब में भी, कुछ किताब में कुछ, कुछ किताब में कुछ, कुछ किताब में कुछ मिलेगा। तो कुछ क्वेश्चन विवादित होते हैं, तो आपको इतना इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। और दूसरी बात, मैंने तो आपको एक स्ट्रेटजी बतानी है कि jharkhand GK पे ज़्यादा टेंशन दिए बगैर भी आप कैसे सिलेक्शन किस तरह से लेंगे, तो मैं एक स्ट्रेटजी वीडियो आपको बताऊंगा, ठीक है। वेट एंड वॉच कीजिए, उसके लिए बहुत अच्छा वीडियो मैं लाने वाला हूँ। क्वेश्चन टू जो है, ब्रिटिश उपनिवेशवाद के खिलाफ किसके नेतृत्व में उल गुलान आंदोलन शुरू किया गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया यहाँ पे। तो बिरसा मुंडा के जो शुरू किया गया था, या फिर ऑप्शन बी है कनुआ मुर्मुर, तुर्क, तिलका, तिलका मांझी या फिर साहेब मुंडा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिरसा मुंडा के द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन थ्री जो आपका है, झारखंड में निम्न जनजातियों में से किसे सरल कारीगर के रूप में वर्गीकृत किया गया है? ऑप्शन ए बिरहोर, महली, संताल या उड़ाव। तो इसका ऑप्शन बी जो होगा सही आंसर हो जाएगा महली ने, ठीक है। झारखंड में कितने टाइगर रिजर्व है? तो शून्य, एक, दो, तीन, तो बहुत ईजी सवाल है, आप सभी को पता होगा, एक है। वर्ष 2000 में झारखंड राज्य के गठन के लिए दक्षिण बिहार से कितने जिले लिए गए थे? 18, 19, 13 या 12? तो याद रखना आपको टोटल अठारह, अठारह जिले ले, लिए गए थे। टैगोर पहाड़ी जो मोरहाबादी पहाड़ी के रूप में भी जाना जाता है, वह झारखंड के कौन से शहर में स्थित है? धनबाद में है, रांची में है, बोकारो या जमशेदपुर? तो ये जो आपका, आप ये नाम सुन करके, और मैंने जब झारखंड के जीके पढ़ा था तो मैंने इसमें भी बताया है आपका, अभी यही बताया था इसमें हाल फिलहाल की वीडियो में। तो इसका आंसर क्या होगा? रांची। किस वर्ष खूंटी जिले को रांची से अलग किया गया था? 2006, 2007, 2005 या 2008? तो 2007 में किया गया था। एक बार आप भी इसका डाटा एक बार चेक कर लीजिएगा। अंशुता लकड़ा जो है वो क्या थे? वो खिलाड़ी जो पूछा जा रहा है वो क्या थे? क्रिकेट के खिलाड़ी थे, हॉकी के खिलाड़ी थे, मुक्केबाज थे या फिर तीरंदाज थे? तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। याद रखना है हॉकी के खिला-, खिलाड़ी, खिलाड़ी थे।
फेमस पर्सनैलिटी या स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी से भी आपके क्वेश्चन बनेंगे। क्वेश्चन नाइन आपसे पूछा गया, थोड़ा सा प्रिंट नहीं दिख रहा होगा तो याद रखिएगा, ये मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे जो लिखा हुआ है सेंद्रा, ठीक है। सेंद्रा एक पर्व है, किस जनजाति की सांस्कृतिक धरोहर है आपसे पूछा गया, तो होरो, संथाल, उड़ाव या गोंड। तो याद रखना आपको ये जो आपका आंसर हो जाएगा option C Oraon. Question number ten, प्रथम नागवंशी राजा कौन थे आपसे पूछा गया, विश्वास राय, भागीरथ राय, फनी मुकुट राय या फिर आनंद मुखी राय। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, फनी मुकुट राय। मयूराक्षी नदी पर बसे मसानजोर बांध का अन्य नाम क्या है? अमेरिका बांध, ऑस्ट्रेलिया बांध, कनाडा बांध या इंग्लैंड बांध। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, कनाडा बांध, option C. Question number twelve, Usri जलप्रपात झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में स्थित है? तो लातेहार में स्थित है, साहिबगंज में स्थित है, खूंटी में या फिर गिरिडीह में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, गिरिडीह में स्थित है। 2011 की जनगणना के अनुसार धनबाद जिले की जनसंख्या लाख में क्या आपसे पूछा गया, यहाँ पे लाख में आपसे पूछा गया 2011 की जनगणना कि याद रखिए जनगणना से तो आपका एक क्वेश्चन फिक्स है, तो जनगणना के सारे क्वेश्चन आपको एक जगह कलेक्ट करके, या मैं एक वीडियो ही बनाऊंगा जनगणना के ऊपर बहुत जल्द। 27.56, 25.84, 26.84 या 17.56। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, 26.84 होगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर, दामोदर घाटी परियोजना में बांधों की कुल संख्या कितनी है? सात, आठ, पाँच, ग्यारह। तो बहुत ही अच्छा सवाल, और इस तरह के सवाल पूछने की जेएसएससी को आदत है, कितनी लंबाई है, कितने किलोमीटर में है और कितनी बांधों की बांधों की संख्या पूछने की आदत है जेएसएससी की। अगर आपने दरोगा का पेपर दिया होगा तो इसका आंसर जो है आपका आठ होगा। नेक्स्ट पंद्रहवां सवाल पूछा गया, दुमका जिले की मिट्टी की उर्वरता क्यों खराब है? पूछा गया क्यों खराब है, भूगोल से क्वेश्चन आपका। व्यापक कटाव के कारण, अम्लीय प्रवृत्ति के कारण, कम पानी रोक कर सकने की क्षमता के कारण। तो याद रखिएगा ये तीनों कारण है इसका, तो ऑप्शन नंबर डी ये सभी होंगे। सोलहवां सवाल जो पूछा गया, झारखंड के प्रथम मेगा खाद उद्यान कहाँ स्थित है? बालूमाथ में, गेतलसूद में, जयनगर में या फिर बेतला में। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी गेतलसूद में। सेवनटीन, स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम स्थान क्या है? स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम स्थान क्या है? पिस्का, चंदवा, अमरकंटक या फिर पद्मा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option A Piska. Eighteen question number, Jharkhand के गिरिडीह जिले में कौन सा प्रसिद्ध पहाड़ी स्थित है? कौन सा प्रसिद्ध पहाड़ी स्थित है पूछा गया, तो प्रसिद्ध हिमालय पर्वत, प्रसिद्ध कोनेर पहाड़ी, प्रसिद्ध प्रसिद्ध लिन्नार पहाड़ी या फिर प्रसिद्ध पारसनाथ की पहाड़ी। तो याद रखना ऑप्शन डी सही आंसर होगा, प्रसिद्ध पारसनाथ की पहाड़ी। सोन नदी जो झारखंड के गढ़वा तथा पलामू जिलों के मध्य सीमा बनाती है, कहाँ से शुरू होती है? सोन नदी जो झारखंड के गढ़वा तथा पलामू जिलों के मध्य सीमा बनाती है, कहाँ से शुरू होती है? अमरकंटक से, बहुत अच्छा सवाल है, पलामू से, लोहरदगा से या फिर पिस्का नगरी से। तो याद रखना आपका ऑप्शन ए अमरकंटक होगा, ठीक है।
क्वेश्चन ट्वेंटी पूछा गया, देखिए ये जो मैंने बताया ये भी आपके झारखंड के परिचय से आपके ये क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पश्चिम से पूर्व की ओर झारखंड का विस्तार क्या है? चार सौ नब्बे किलोमीटर, चार सौ तिरसठ किलोमीटर, चार सौ पचास किलोमीटर या तीन सौ पंचानवे किलोमीटर। तो ऑप्शन नंबर बी जो है फोर सिक्सटी थ्री किलोमीटर। झारखंड की सबसे ठंडी जगह कौन सी है? तो धनबाद, जमशेदपुर, नेतरहाट या फिर बोकारो। तो आप सभी को पता होगा नेतरहाट जो होगा इसका सही आंसर होगा। झारखंड में स्वर्ण मंदिर कहाँ पर स्थित है? बुंडू में, देवगढ़ में, गुमला में या फिर नेतरहाट में? तो इसका सही आंसर होगा बुंडू। ऑप्शन ए जो होगा इसका सही आंसर होगा बुंडू। 23 क्वेश्चन नंबर, झारखंड की कौन सी जनजाति बसी हुई कृषि करती है? लोहरा, मुंडा, करमारी या कोरवा? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी मुंडा जनजाति जो है आपकी बसी हुई कृषि करती है। क्वेश्चन 24, झारखंड का पहला कॉपर गलाने का केंद्र कहाँ बनाया गया था? Option A Dhanbad, option B Ghatshila, option C Muri और ऑप्शन डी जो है जमशेदपुर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? घाटशिला। बिरसा मुंडा क्रांति का दूसरा नाम क्या है? बिरसा मुंडा क्रांति का दूसरा नाम क्या है? आपसे पूछा गया हो आंदोलन, हुल आंदोलन, उलगुलान आंदोलन, चेरो आंदोलन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उलगुलान आंदोलन। 26, 1907 में जमशेदपुर में पहली आयरन एंड स्टील उद्योग की स्थापना किसने की थी? सर दोराबजी टाटा ने, सोराबजी टाटा ने, श्री होरबाजी टाटा ने या फिर नोरबाजी टाटा ने? तो इसका सही आंसर क्या है आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि ये थोड़ा सा विवादित प्रश्न है, ठीक है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मैं इसका आंसर दूं। आप इसका आंसर लाइए खोज करके और कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा 26 का। गरुल, ये देखिए मैंने कराया है बिल्कुल एज it is notes के क्वेश्चन, और ये आपके प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हुए क्वेश्चन। देखिए कहाँ कहाँ पूछा गया मैं बताता हूँ। एक तो सचिवालय का पेपर में भी पूछा गया था ये क्वेश्चन, दूसरा आपका ये जो दरोगा का पेपर हुआ तो उसमें भी ये पूछा गया क्वेश्चन किसी न किसी सेट में। तो पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी चित्रकला भी मिलती है? तो आपको मैंने बताया था जादू पिटिया, डोकरा, पतिकार या फिर कोहवार। तो आप सभी को मैंने बताया था ऑप्शन सी जिसका आंसर सही होगा पतिकार। योगिनी शक्तिपीठ झारखंड के किस जिले में है? रांची में है, जमशेदपुर, गोड्डा या लातेहार? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन, इसका सही आंसर क्या होगा? ये जो योगिनी शक्तिपीठ जो है आपका कहाँ पे है? तो ये जो है आपका गोड्डा में होगा आंसर, ठीक है, 28 का सी। नेक्स्ट 29, कर्क रेखा झारखंड के किस शहर को बीच से काटती हुई गुजरती है? Option A Palamu, option B Ranchi, option C Gumla और ऑप्शन डी गोड्डा। तो इजी क्वेश्चन ये, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा 29 का बी, रांची। सावन के महीने में किस तरह का त्यौहार मनाया जाता है? हरियाड, अरोक, सोहराई या फिर नोआखाई? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हरियाड। तो jharkhand GK का टोटल थर्टी क्वेश्चन यहाँ कंप्लीट हुए। नेक्स्ट सेक्शन जो होगा अब हमारा साइंस का सेक्शन होगा, जिसमें साइंस सेक्शन में टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे आपके सीजीएल में। झारखंड सीजीएल की अगर हम लोग बात कर ले तो टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे। थर्टी क्वेश्चन हमने जीके सेक्शन से डिस्कस किए, थर्टी क्वेश्चन हमने jharkhand GK से डिस्कस किए, और अब जो हम लोग डिस्कस करने वाले ट्वेंटी क्वेश्चन साइंस वाले सेक्शन से डिस्कशन करेंगे। और साइंस का सेक्शन आज बहुत ही थोड़ा ईजी रखा हूँ और कंपैरिजन टू टेस्ट वन और टेस्ट टू, क्योंकि टेस्ट वन और टेस्ट टू में थोड़ा सा लेवल अच्छा रखा था मैंने। हिस्ट्री के सवाल, पॉलिटी के सवाल भी मैंने थोड़े अच्छे से लिए थे। इस सेक्शन को थोड़ा सा मैंने ईजी रखा इस टेस्ट को, पहले ही मैंने कह दिया था।
तो क्वेश्चन वन जो आपसे पूछा गया है, जल शोधन का कौन सा तरीका सूक्ष्म जीवों को नष्ट नहीं करता है? तो पहला जो ऑप्शन है उबालना, निस्यंदन, क्लोरीनीकरण या फिर क्लोरीनीकरण या फिर पाराबैंगनी विकिरण। तो इसका ऑप्शन बी निस्यंदन याद रखना सही होगा। हवा में परागण को क्या कहते हैं? स्वयुग्मन, कीट परागण, वायु परागण या फिर पक्षी परागण। तो बहुत ईजी सवाल है ये आपका, वायु परागण एंड ऑप्शन सारा कुछ दिया हुआ ऑप्शन में आंसर। कौन सा संयंत्र तरल तरल पदार्थों को विशिष्ट गुरुत्व को मापता है? Gravimeter, hydrometer, hygrometer, sorry hygro है ये आपका, हाइड्रो है याद रखना, हिप्सोमीटर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी हाइड्रोमीटर। फोर, पौधे मिट्टी से मिट्टी में घुले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करते हैं तथा उन्हें परिवर्तित कर देते हैं, मुक्त नाइट्रोजन में, यूरिया में, अमोनिया में या फिर प्रोटीन में। तो इसका ऑप्शन डी सही होगा, प्रोटीन में। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से कौन सी गैसीय वायु प्रदूषण नहीं है? सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, हाइड्रोकार्बन और धुआं। तो बहुत ईजी सवाल है, थोड़ा सा कॉमन सेंस है तो आप इसको सही निकाल दोगे, ऑप्शन सी। मानव रक्त का पीएच पूछा गया है 4.5, तो बहुत ही इजी सवाल है ये यार आप सभी के लिए, तो ऑप्शन सी होगा, इस रेंज में आता है आपका। निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? कागज का जलना, नर्म लोहे का चुंबकीय होना, या जल में शक्कर का घुलना, या जल में बर्फ के घनों का बनना। तो इसका बहुत ही अच्छा सवाल, और ये मतलब ऐसा क्वेश्चन, ये सब पेड क्वेश्चन है आपके एनटीपीसी रेलवे वगैरह में तो बहुत सारे, बहुत सी सेट में दोबारा दोबारा बार रिपीट हुए हैं, खासकर ग्रुप डी में। स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर काम करता है? धारा के ध्वनि के रूपांतरण पर, धारा के धारा में रूपांतरण में, धारा के परावर्तन या फिर प्रकाश का परावर्तन। तो आप सभी को पता ही होगा ऑप्शन धारा का परावर्तन, ठीक है, ऑप्शन सी। नाइन, प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों का विभाजन होता है, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का परिक्षेपण, प्रकाश का विवर्तन और प्रकाश का अपवर्तन। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, और जो है नाइन का ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है, प्रकाश का अपवर्तन। तो टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इससे भी थोड़े अच्छे लेवल को मैंने रखा है, टेस्ट को थोड़ा सा मॉडरेट रखा है, बहुत ईजी नहीं करूँगा, ताकि पेपर में जब आप देने जाओ तो आपको फीलिंग आए कि काफ़ी मैं तैयारी करके आया हूँ। इस प्रकार मैं थोड़ा सा टेस्ट सीरीज को रखा भी हूँ जो पेड वाले हैं। तो जितने इंटरेस्टेड स्टूडेंट है इस नंबर पर व्हाट्सअप कीजिएगा seven eight seven zero one two one three two one, केवल कल तक है थ्री टू वन, ठीक है, कल तक केवल वन ट्वेंटी नाइन है, उसके बाद वन फोर्टी नाइन कर दिया जाएगा प्राइस, ठीक है। और जिसमें आपको मैंने बता दिया कंप्लीट झारखंड के हिस्ट्री के नोट्स, झारखंड के करंट अफेयर कंप्लीट, कम से कम एटलीस्ट मैं पंद्रह सौ कराऊंगा। और अब जो अभी तक मैंने सिक्सटी प्लस करंट अफेयर करा भी चुका हूँ झारखंड के वहाँ पे। बिजली के बल्ब के फिलामेंट के निर्माण के लिए टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है? या एक सुचालक है, या सस्ती है, या आघातवर्धनीय, या गलनांक कुछ होता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बहुत ही फेवरेट पेड क्वेश्चन ये सारी, ये सारा क्वेश्चन। गलनांक क्या होता है इसका काफ़ी ज़्यादा उच्च होता है, ठीक है। इलेवन क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, मादा जनन हार्मोन है, टेस्टोस्टेरोन, कॉर्टिसोल, एस्ट्रोजन या फिर रिलैक्सिन है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? एस्ट्रोजन है, ऑप्शन सी। न्यूरॉन क्या होता है? तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई, ऊर्जा की आधारभूत इकाई, रेडियोधर्मिता के दौरान निर्मुक्त कण है या फिर न्यूट्रॉन के प्रतिकण। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई है। उच्चतर पौधों के बीजों के पोषक ऊतक को क्या कहते हैं? न्यूसेल्स, हाइपोकोटाइल, एम्ब्रियो या फिर एंडोस्पर्म। तो इसका ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, थर्टीन का डी। निम्नलिखित में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? स्वर्ण, चांदी, पारद या फिर तांबा। तो ऑप्शन सी इसका सही होगा, पारद। फिफ्टीन, निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट, ठीक है, कोबाल्ट प्रेजेंट होता है, vitamin B six, vitamin B two, vitamin B one या बी ट्वेल्व। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option D, vitamin B twelve. Radar का आविष्कारक कौन था? रॉबर्ट वाटसन, फ्लेमिंग, बुसवाल या फिर ऑस्टिन। तो इसका आंसर क्या होगा? रॉबर्ट वाटसन, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही होगा, रॉबर्ट वाटसन। मनुष्य की खोपड़ी में अस्थियां होती है आठ, तीस, बत्तीस, थर्टी फोर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? आठ। एंटीबायोटिक क्या होती है? पौधे होती है, दवाएं होती है या फिर सिरप। ये तो बहुत ईजी है, टॉक्सिस तो सही बात है। एंटीबायोटिक क्या होता है आप सभी को पता ही होगी, दवा होती है। और बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम आपसे पूछा गया, सोडियम कार्बोनेट। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई, कोई भी पेपर दोगे ये क्वेश्चन आपके मिलेंगे। Sodium carbonate, sodium bicarbonate, sodium chloride या फिर सोडियम नाइट्रेट। तो इसका सही होगा answer option B, sodium bicarbonate. Last और अंतिम सवाल हमारा आज के टेस्ट का, प्रकाश संश्लेषण होता है न्यूक्लियस में, माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट में या फिर, तो बहुत ही अच्छा सवाल है, आप सभी को पता है क्लोरोप्लास्ट में होता है, ऑप्शन नंबर सी, सी होगा, ठीक है, ट्वेंटी का सी हो जाएगा भाई, ठीक है, ट्वेंटी का क्या होगा? सी, क्लोरोप्लास्ट में। तो आउट ऑफ एटीन आप आज आपके स्कोर अच्छे आने चाहिए। मैं कम से कम तो कम से कम उम्मीद करता हूँ कि फिफ्टी फाइव प्लस आपके आने ही चाहिए आज के टेस्ट में, क्योंकि पेपर बड़ा ही अच्छा मैंने सेट किया था, अकॉर्डिंग टू एग्जामिनेशन बिल्कुल सेट किया हूँ भाई मैंने। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को, इस टेस्ट जो एटलीस्ट फ्री की जो टेस्ट है वो तो कम से कम अटेंड कीजिए ही, और साथ के साथ वो पेड वाले टेस्ट को भी ज्वाइन कीजिए कल तक। ये जो ऑफर बहुत ही सीमित कल तक ही मैंने रखा, कल के बाद कम नहीं होगा, क्योंकि ऑलमोस्ट जो सीरियस थे, फाइनेंशियली जो स्ट्रांग नहीं थे, उन्होंने मैसेज किए तो मैं उनको ऐड कर लिया हूँ। तो आप सभी से अनुरोध है ज्वाइन कीजिए, और साथ के साथ इसके भी टेस्ट सीरीज झारखंड के करंट अफेयर और साथ के साथ झारखंड की हिस्ट्री जो मैंने पढ़ाई, जो मलाई है, आप सभी को पता ही होगा। कंटेंट यूट्यूब पे पड़ा हुआ आप सभी को देख करके इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए हमें। बहुत ही कम पे में पेमेंट में आपको इतनी चीज़ें मिलेगी, फिफ्टीन टेस्ट सीरीज भी है, साथ के साथ कंटेंट, कोई दिक्कत नहीं है। तो ज़रूर से ज्वाइन कीजिए, इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए और अपना कमेंट सेक्शन में आप हमें कमेंट करिए अपना स्कोर और एक लाइक तो जरूर करके जाइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।